हेलो फ्रेंड्स, लास्ट लेक्चर्स जो है वो हमने Pronoun को सेक्शन को कंटिन्यू करते हुए Pronoun के सेक्शन में हमने बहुत अच्छे से इस सेक्शन को देख लिया था। और इस सेक्शन में क्या था कि as well as, along with, together with, है ना, इनके बारे में हमने बहुत अच्छे से चर्चा की थी। तो लास्ट लेक्चर में इसको हमने कवर कर लिया था। आइदर और नाइदर नॉर में क्या रूल है, फर्स्ट सब्जेक्ट क्या होता है, सेकंड सब्जेक्ट क्या होता है, किसके अकॉर्डिंग जो है वर्ब का प्रयोग होता है। यदि आपको ये क्लियर है तो आपको सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट और सब्जेक्ट वर्ब कॉन्कोर्ड के कॉन्सेप्ट भी एकदम क्लियर हो जाते हैं। तो ईच, एवरी, आइदर, नाइदर ये वाला सेक्शन भी हमने लास्ट लेक्चर में कर लिया था और वन वाला केस भी देख लिया था कि ना जो वन है उसके बाद one should obey one's parents आएगा, his parents नहीं आएगा। इस तरह के सारे सेक्शन हमने लास्ट लेक्चर में देख लिए थे। तो अब हम लोग आगे कंटिन्यू करते हैं और इस क्लास में जो है, जो मैं ये बुक करवा रहा हूँ आपको, है ना, जो मैं ये बुक करवा रहा हूँ एस पी बख्शी की जो बुक है, ये फिनिश होने के बाद में कुछ पैरामाउंट के अंदर जो एक्स्ट्रा जो क्वेश्चंस दे रखे हैं उसको भी कवर कर लेंगे और उसके बाद हम लोग कुछ हंड्रेड्स ऑफ जो है Pronoun की एरर्स को देखेंगे। लेकिन ये एरर्स आपको तभी आ पाएंगे जब आपने मेरे एक एक पॉइंट्स को सुना होगा। तो लेक्चर्स को हमेशा जो है ना कंटिन्यू फॉर्म में सुनेंगे, है ना, ताकि क्या हो सके आपको क्यूमुलेटिव इंफॉर्मेशन का पता चल सके। तो देखिए अब हम लोग आ रहे हैं कुछ बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट्स पर। तो देखिए यहाँ से हम लोग कुछ एक्सरसाइज, एक तरह से क्वेश्चंस है ये। तो देखिए each boy and each teacher, यदि दोनों के आगे ईच ईच लग रहा है ना और आपको लग कि एंड दिया हुआ है तो ये प्लूरल बन जाएगा, तो ऐसा नहीं है। ईच जहाँ भी आ गया ना वहाँ पर हमेशा वर्ब कैसी आएगी, सिंगुलर आएगी। और चूंकि each boy each teacher singular की बात कर रहा है तो देयर नहीं आएगा, क्या आएगा हमेशा सिंगुलर वाला जो है पजेसिव एडजेक्टिव आएगा। मैंने ये पजेसिव एडजेक्टिव, पजेसिव Pronoun भी क्या होते हैं वो मैंने लास्ट लेक्चर्स में क्लियर किए। तो यहाँ पर देयर ना आके क्या आएगा, हिज आएगा। तो देखिए यहाँ पर देखिए देयर की जगह क्या आ रहा है, हिज का प्रयोग हो रहा है, ये करेक्ट फॉर्म है। One should do his duty कभी नहीं आता, ये हमेशा पेपर में क्वेश्चन आता है। इसका मतलब यहाँ पर क्या आएगा, वंस आएगा। जब भी वन है ना, कोई भी वन का मतलब होता है कोई भी व्यक्ति, किसी को भी, तो यहाँ पर जो हमेशा क्या आता है, वन के केस में वंस आता है, बस ये याद रखना। यदि every one, no one, someone ये होता है, every one, no one, someone, तो हमेशा जो है हिज का प्रयोग होता है, या लड़की के केस में, गर्ल्स के केस में तो हर का प्रयोग हो सकता है। पॉइंट क्लियर है। लेकिन वन के केस में हमेशा क्या आएगा, वंस आएगा, राइट। यहाँ पे अब आगे चलते हैं, देखिए नाइदर आइदर वाला मैंने केस बोला था आपको, नाइदर नॉर जहाँ भी लग जाए तो ये वाला जो आगे वाला सब्जेक्ट है वो फर्स्ट सब्जेक्ट और ये जो पीछे वाला है वो सेकंड सब्जेक्ट है। लेकिन मैंने आपको लास्ट डे में रूल क्या बताया था लास्ट लेक्चर में, नाइदर नॉर, आइदर और, not only but also और या नन बट, ये पांच केसेस बताए थे। इनमें जो सेकंड सब्जेक्ट है मतलब पीछे वाला है कह लो या फिर वर्ब के पास वाला कह लो, तो वर्ब कहाँ है यहाँ, तो वर्ब के पास वाला सब्जेक्ट कौन है, ये। टीचर सिंगुलर है या प्लूरल है बताइए। यहाँ पर टीचर सिंगुलर है, टीचर्स नहीं दे रखा, सिंगुलर तो यहाँ पर वाज ही आएगा। अब इसी के अनुसार क्या आएगा, पॉजेसिव एडजेक्टिव भी आएगा, तो देयर नहीं आएगा, सिंगुलर है इसलिए या तो हिज लगा दो, यदि वो फीमेल होती तो हर आ जाता। तो यहाँ पर आंसर आपको क्लियर हो गया, हिज आएगा देयर की जगह। तो ये पॉइंट क्लियर हो गया होगा आपको, नाइदर। और यहाँ पर भी हमेशा सिंगुलर आएगा, क्यों? क्योंकि पीछे वाला यदि प्लूरल होता तो यहाँ प्लूरल आता, यहाँ पर टीचर्स होता तो यहाँ पर देयर करेक्ट था और वर आता यहाँ पे। तो ये पॉइंट क्लियर हो गया होगा आपको। अब देखिए रीना, अब मैंने आपको ये भी बताया था as well as, along with, together with, है ना, और जो है, है ना, अलॉन्ग विद, टुगेदर विद और in addition to, and not, इस तरह के जो भी वर्ड्स जो है कंजंक्शन जोड़ने वाले शब्द होते हैं, तो ये फर्स्ट सब्जेक्ट और ये पीछे वाला हर चिल्ड्रन सेकंड सब्जेक्ट। इस केस में हमेशा पहला करता जो है, फर्स्ट करता क्या है, सिंगुलर है या प्लूरल है? सिंगुलर है। तो सिंगुलर के हिसाब से आपको वर्ब कैसी लगानी है, सिंगुलर, तो ये करेक्ट है। टू देयर होम नहीं आएगा, यहाँ पर रीना के हिसाब से रीना फीमेल है तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, हर। तो देखिए देयर नहीं आएगा, हर आएगा। ये पॉइंट क्लियर हो गया आपको। अब देखिए तो इस तरह के यदि क्वेश्चंस आप सारे कर लेंगे ना तो आपको देखते ही एग्जाम में क्रैक हो जाएगा कि हाँ ये हो गया, बिल्कुल करेक्ट है। Only you and I have brought your books, only you and I. तो अब यहाँ पर क्या है, देखो एक बात याद रखना, आई जिसमें मैं शामिल हो गया, किसी भी, जैसे मैं और वो लोग सब मिले, जिसमें मैं शामिल हो गया उसमें क्या बन जाएगा, हमेशा हम बन जाएगा। भले आई और यू है, यदि हम दोनों मिलाएँगे तो क्या बोलेंगे, हम दोनों, हम, हम बोलेंगे ना। तो इसलिए यहाँ पर जिसमें आई आ गया और यू आ गया तो योर नहीं आएगा, ये हम बन गए तो हम के लिए क्या आएगा, आर आएगा, हमारी। तो हम, तुम और मैं हमारी किताबें लाएँ, मैं और तुम हमारी किताबें लाएँ, तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, तो आपको दिख गया, यहाँ पर देखिए, ये देखिए योर की जगह क्या आएगा, आर का प्रयोग होगा, राइट। अब देखिए आगे चलते हैं, have you he and I received their letter. तो देखो जहाँ पर भी आई आ गया अगेन क्या होगा, देयर की जगह आर का प्रयोग होगा। ये बात क्लियर है, है ना, देयर की जगह आर का प्रयोग होगा। और एक जो सेक्शन ये बीच में रह गया यू एंड ही, तो जिसमें तुम शामिल हो गया, जैसे तुम के अंदर बहुत सारे लोग थर्ड पर्सन ही या दे शामिल हो गया, तो यहाँ पर योर बनेगा, याद रखना, क्योंकि जिसमें यू शामिल हो गया, तुम शामिल हो गया, उसमें तुम्हारा, तुम सभी लोगों का, है ना। तो यहाँ पर क्या होगा, देयर नहीं आएगा, योर आएगा, इस देयर की जगह योर आएगा। तो ये बात क्लियर हो गई। अब देखिए यहाँ पर मैंने आपको ये बात क्लियर कर दी है, neither of the two brothers, दोनों में से कोई भी भाई नहीं। तो यहाँ पर हमेशा क्या आता है, नाइदर आइदर के साथ मैंने बताया ईच एवरी, नाइदर आइदर के साथ हमेशा सिंगुलर वर्ब आता आ रहा है। लेकिन नाइदर के केस में जब सिंगुलर आएगा तो ये प्लूरल वाला फॉर्म नहीं आएगा, तो क्या आएगा, his bedding. तो देयर की जगह क्या आएगा, हिज आएगा। तो ये एक्सरसाइज आप बहुत अच्छे से ध्यान से सुन लें, तो जब मैं आपको एक्सरसाइज करवाऊंगा तो आपको ये सभी फॉर्म्स जो है ना एग्जाम वहाँ क्लियर होते चले जाएंगे, तो आप ध्यान से खुद भी एक्सरसाइज करना।
Each one of us is doing our duty properly, each one of us is doing our duty properly. तो देखो जहां पर भी ईच एवरी आइदर नाइदर आता है वो सिंगुलर है तो आर नहीं आएगा, भले ईच वन ऑफ अस भी है लेकिन ईच के हिसाब से यहाँ पर आर ना आके क्या होगा, हिज आएगा। यदि फीमेल्स होंगी तो हर आ जाएगा, राइट। अब इसके बाद देखिए everyone should do one's duty. तो देखो मैंने आपको बताया था वन होता है तो वंस होता है, यहाँ पर क्या है एवरी वन, और एवरी वन के केस में हमेशा क्या आता है हिज का प्रयोग करेंगे, ठीक है, या फीमेल है तो हर का, तो ये वंस नहीं आएगा हिज आ जाएगा, राइट। अब देखिए my sister along with her friends, तो देखो अलोंग विद में भी हमेशा किसके हिसाब से वर्ब आती है, my sister, ये फर्स्ट पर्सन और ये सेकंड पर्सन है, तो इसके अनुसार वर्ब आ रही है, ये सिंगुलर तो सिंगुलर आ गया। डूइंग हर जॉब, चूंकि एक लड़की है, my sister single है, हर आ रहा है, ये बिल्कुल करेक्ट है, यहाँ पर देर होता तो गलत हो जाता, ये करेक्ट चल रहा है, तो ये पॉइंट क्लियर हो गया आपको। अब देखिए नेक्स्ट रूल पे आते हैं, ये एक एडवांस रूल है थोड़ा सा, है ना, ये एक थोड़ा सा एडवांस रूल है, फिर भी हम लोग इसको पे चर्चा कर लेते हैं। तो देखिए कुछ ऐसे वर्ड्स हैं जो जिनके कभी भी जिनको है ना पॉजेसिव केसेस उनके साथ में प्रयोग में नहीं आते। पॉजेसिव केसेस क्या होते हैं, उसका खाना, उसका पर्स, उसका बैट, है ना, his, her, her car, his car, her purse, his wallet, तो ये पॉजेसिव केस होते हैं, हर हिज आ रहे हैं तो। लेकिन कुछ ऐसी, ऐसे वर्ड्स होते हैं जो जिनके साथ में कभी भी जो है वो पॉजेसिव केस का प्रयोग नहीं होता। तो देखिए मैं ऐसे नहीं लिख सकता your separation, क्योंकि सेपरेशन अलग होना, पृथकता, separation, leave, excuse, mention, report, pardon, sight, favour, favour करना किसी को, पार्डन का मतलब क्षमा करना, मेंशन का मतलब किसी के बारे में मेंशन करना। तो इनके साथ में देखिए किस तरह से यूज होता है। Your separation is very painful नहीं आएगा, क्या आएगा, separation from you, your separation is wrong expression, सही एक्सप्रेशन क्या है, सेपरेशन फ्रॉम you. तो ये बात समझ में आ गई, जो ये पॉजेसिव केस लग रहा है ना आगे, इन, इन वर्ड्स के साथ में कभी इनका प्रयोग नहीं होता। तो अगला एक और देख लीजिए, at his sight the robber fled, तो यहाँ पर भी क्या आएगा, एट his site नहीं आएगा क्योंकि his possessive, तो यहाँ पर क्या आएगा, at the sight of him, तो यहाँ पर ऑब्जेक्टिव केस के रूप में इसका प्रयोग किया जा सकता है, right. I beg your favour, यहाँ पर क्या आएगा, आई बैग your favour नहीं आएगा, ये your possessive case है, यहाँ पर क्या आएगा, I beg favour from you या I beg favour of you. तो ये बहुत अच्छे अच्छे स्टेटमेंट है, एडवांस स्ट्रक्चर में आपको याद रखने। She did make mention of you, है ना, तो यहाँ पर क्या है, कभी भी जैसे ये इस तरह से होता ना, your mention यदि लिखा होता, she did make your mention, तो ये गलत हो जाता। क्या होगा, she did make mention of you, तो ये बिल्कुल करेक्ट स्टेटमेंट चल रहा है, तो आपको ये बात समझ में आ गई होगी। अब देखिए आपको ये बात तो पता ही है, आइदर, आइदर के साथ में हमेशा सिंगुलर वर्ब आती है, नाइदर के साथ दोनों में से कोई भी नहीं सिंगुलर वर्ब। ईच अदर हमेशा दो के केस में है, वन अनादर दो से ज़्यादा के केस में वन अनादर का प्रयोग किया जाता है। तो ईच अदर और वन अनादर को हमने लास्ट लेक्चर में पढ़ा था, जहाँ पे मैंने आपको बताया था these are reciprocal pronoun, each other और वन अनादर। और है ना, तो जब भी दो की बात कर रहे हैं, दो व्यक्ति की बात कर रहे हैं, तो आइदर का प्रयोग, नाइदर का प्रयोग है, ईच अदर का। यदि, यदि जो है ना मोर देन टू पर्सन का रेफरेंस आ रहा है तो एनी वन, कोई भी, नन, है ना, या नो वन, या फिर वन अनादर का प्रयोग होगा। तो दो पर्सन के लिए हमेशा किसका प्रयोग होता है, इनका। बोथ भी किसके लिए प्रयोग होता है, दो पर्सन के लिए बोथ का प्रयोग भी, राइट। तो देखिए यहाँ पर कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं। Indian should never fight with each other, each other नहीं आ सकता क्योंकि इंडियंस दो थोड़ी हैं, बहुत सारे लोग हैं, तो यहाँ पर वन अनादर आएगा क्योंकि दो से ज़्यादा के लिए इसका प्रयोग होता है। अब देखिए any one of his eyes is defective, तो एनी वन नहीं आ सकता, क्यों? क्योंकि आंखें तो किसी की व्यक्ति की दो ही होती हैं, तो, तो यहाँ पर हमेशा क्या आएगा, दोनों में से कोई एक है तो आइदर ऑफ his eyes, है ना, तो यहाँ पर एनी वन नहीं आएगा क्योंकि दो से ज़्यादा के केस में आता है और आंखें तो हमेशा दो ही होती हैं। तो इस तरह से भी याद रखना है यहाँ पर, क्यों आपको रीजनिंग भी लगानी पड़ सकती है english में, राइट। तो देखिए none of his arm again गलत है, नन तो दो से ज़्यादा के लिए आता है, यहाँ पर क्या आएगा, neither of his arm was, है ना, वुंडेड इन the accident, कोई सी को भी चोटिल नहीं हुई है, कोई सी भी उसके हाथ। Either of his four sons, तो either of his four sons नहीं आएगा, यहाँ पर क्या आएगा, any one of his four sons sold his property after his death, है ना, किसी एक ने जो है ना उसकी पूरी की पूरी प्रॉपर्टी बेच दी, तो आइदर तो दो के केस में आता है, यहाँ पर चार है, तो याद रखना आइदर और नाइदर और वन अनादर ये कभी भी दो से ज़्यादा या अलग तरह का केस है, दो से ज़्यादा का केस है, तो कभी भी आप इन शब्दों का प्रयोग नहीं करेंगे, ये हमेशा दो के साथ प्रयोग होता है और बोथ का प्रयोग भी। अब देखिए यहाँ पर ये जो क्वेश्चंस हैं अब जो आ रहे हैं ये कुछ हद तक क्वेश्चन टैग को, मोस्टली क्वेश्चन टैग को कवर कर देंगे, लेकिन क्वेश्चन टैग जो है पुछल्ले वाक्य उनको हम अलग से भी पूरा अच्छे से कवर करेंगे इन डेप्थ। तो कुछ जनरल क्वेश्चंस देख लेते हैं। तो सबसे पहले तो जब ये क्वेश्चन टैग की बात आ गई तो मैं आपको बता देता हूँ कि क्वेश्चन टैग्स होते क्या हैं। हिंदी में इन्हें बोलते हैं पुछल्ले वाक्य, और इसका मतलब क्या होता है, जैसे कई बार रहता है ना कि हम, हम लोग ये पु-, मैं ऐसे बोलता हूँ कि मैंने पानी पी लिया, है ना, तो सामने वाला क्या बोलेगा, क्या तुमने पानी नहीं पिया? तो मैं क्या बोलूँगा, नहीं नहीं पी तो लिया। तो मैं अपने आप को रिकन्फर्म करने के लिए पिया है या नहीं पिया, मैंने पानी पी लिया, क्या तुमने नहीं पिया? तो मैं क्या बोलूँगा, नहीं नहीं पी तो लिया है मैंने। तो इस तरह से रिकन्फर्म, रीअश्योर के लिए पुछल्ले वाक्यों का प्रयोग किया जाता है। इसको जनरली जो प्रयोग है ना वो लैंग्वेज, भाषा बोलने के रूप में इसका ज़्यादा प्रयोग होता है, लेखन की तुलना में इसको बोलने में, है ना। आर टीचर इज इंटेलिजेंट, तो इसका स्पेशल फीचर क्या है, जो ये स्टेटमेंट दिया है यदि ये पॉजिटिव होता है, पॉजिटिव का मतलब नॉट वगैरह, नाइदर, हार्डली, ये नहीं है, तो यहाँ पर हमेशा उल्टा नेगेटिव आएगा। और यदि ये नेगेटिव स्टेटमेंट होगा, नॉट वगैरह दिया है, तो यहाँ पर पॉजिटिव आएगा क्वेश्चन टैग। तो ये जो पीछे लिखे हैं ये सभी क्वेश्चन टैग्स चल रहे हैं और आगे ये स्टेटमेंट चल रहा है। ये पॉइंट क्लियर हो गया। अब देखिए, तो आर टीचर इज इंटेलिजेंट, चूंकि ये पॉजिटिव स्टेटमेंट है तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, और यहाँ पर हमको वर्ब उठानी होती है यहाँ से, तो वर्ब कौन है, इज, और इजंट not लगाया इट, तो इजंट it नहीं आएगा, हमारे टीचर की बात हो रही है, इजंट it की जगह क्या आएगा, इजंट ही, क्या वह नहीं है, हमारा टीचर इंटेलिजेंट है, क्या वह नहीं है, तो आप क्या जवाब देंगे, नहीं नहीं है तो सर, हमारे टीचर तो बहुत इंटेलिजेंट है। तो इस तरह से जो है ना क्वेश्चन टैग को लैंग्वेज में बहुत ज़्यादा प्रयोग किया जाता है। समझ में आ गई होगी बात आपको कि क्वेश्चन टैग पुछल्ले वाक्यों का क्या यूज है। अब देखिए अगला क्वेश्चन पे चलते हैं। द बॉयज आर नॉट, ये नेगेटिव स्टेटमेंट हो गया, नॉट गोइंग टू पिकनिक, तो बिल्कुल सही लगाया इसने, पॉजिटिव दिया है, the boys are not going to picnic. अब बॉयज के लिए जो है वो Pronoun क्या बनेगा, आर दे, क्योंकि प्लूरल है, थर्ड पर्सन है, इसलिए आर दे, तो ये बिल्कुल करेक्ट है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, आर दे सही है। और नेगेटिव था इसलिए पॉजिटिव लिया, आरंट दे नहीं लगाया हमने, ठीक है। अगला देखते हैं, they went to Delhi yesterday. अब देखिए वेंट आ गया है, तो वेंट में हेल्पिंग वर्ब कौन सी छुपी होती है, सेकेंड फॉर्म डिड, तो यहाँ पर इजंट नहीं आएगा, और चूंकि पॉजिटिव है तो नेगेटिव तो आना है, तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, डिडंट, और कौन नहीं गए, इट की बात नहीं है तो नॉन लिविंग है, यहाँ पर दे, डिडंट दे, तो ये आंसर आ जाएगा। तो यहाँ पर देखिए आंसर देखो बिल्कुल करेक्ट दिया, डिडंट दे, इस तरह से। अगला देखिए, तो आपको पुछल्ले वाक्यों का एकदम समझ में आ गया होगा फ्रेम। फिर देखिए ये कैसा स्टेटमेंट है, इसमें कहीं नॉट नहीं है, पॉजिटिव स्टेटमेंट है, तो यहाँ पर डजंट आएगा, कम्स के हिसाब से वर्ब क्या लगेगी, डज, लेकिन ये पॉजिटिव स्टेटमेंट है इसलिए यहाँ पर नेगेटिव डजंट, और शी है तो शी, तो ये बात आपको क्लियर हो गई होगी। शी विल हेल्प मी, तो ये पॉजिटिव स्टेटमेंट है, तो वॉन्ट शी बिल्कुल करेक्ट चल रहा है, क्योंकि विल के साथ नॉट मिलके वॉन्ट बनाता है, विल नॉट, ठीक है। आई शैल नॉट प्ले, तो देखिए ये नेगेटिव है तो यहाँ पर पॉजिटिव आना चाहिए था, तो शैल आई आएगा, shall I positive, shall I, negative नहीं आएगा क्योंकि यहाँ पर नेगेटिव नॉट ऑलरेडी दे रखा है, है ना। ये वाला स्टेटमेंट थोड़ा सा गलत दे रखा है, आगे चलते हैं। ही इज सेल्डम एब्सेंट, तो देखिए सेल्डम का मतलब क्या होता है, मुश्किल से ही, यदा कदा, तो ये नेगेटिव स्टेटमेंट है। जब ये नेगेटिव है तो ऑलरेडी पॉजिटिव, तो इज ही बिल्कुल देखिए करेक्ट चल रहा है। क्यों? क्योंकि सेल्डम, हार्डली, या फिर देखिए कई बार फ्यू शब्द का प्रयोग होता है न के बराबर, लिटिल शब्द का प्रयोग होता है, उसका मतलब भी क्या होता है, न के बराबर, लिटिल का मतलब भी क्या है, न के बराबर, राइट। तो अब, अब हम लोग आगे देखते हैं। वी नीड नॉट, नॉट आ गया तो पॉजिटिव आएगा, तो नीड, नीड भी, नीड नॉट जो है ना, ये अपने आप में एक मॉडल है, और हम हमेशा जो है हम लोग हमेशा जो है modal M O D A L, हम लोग हमेशा जो है ना हेल्पिंग वर्ब या फिर मॉडल का प्रयोग करते हैं कनेक्ट करने के लिए पुछल्ले वाक्य। तो नीड भी और बिल्कुल करेक्ट चल रहा है। आगे देखिए, I use to write poetry, लेकिन यूज टू वाले केस में यूज टू जो है मॉडल है, लेकिन यहाँ पर इसको पास्ट रूप में लेके क्या लिखते हैं, डिडंट आई। तो ये एक्सेप्शनल केस है, याद रखना। यूज टू वाले केस में जबकि ये मॉडल है, यूजडंट इस तरह से नहीं होता, did didn't I, क्योंकि ये पास्ट में इसलिए डिडंट आई, बिल्कुल करेक्ट चल रहा है। अब देखिए अगला, वी हैव अ बुक, चूंकि पॉजिटिव है यहाँ पर, यहाँ पर क्या है, अब देखिए यहाँ पर जो हैव है वो हैव के बाद में कोई थर्ड फॉर्म थोड़ी दे रखी है, तो यहाँ पर हैव हेल्पिंग वर्ब नहीं है, मेन वर्ब की तरह काम कर रहा है। और जब ये मेन वर्ब की तरह काम कर रहा है तो फिर यहाँ पर क्या होगा, डू निकाला जाएगा, राइट। तो ये जो डू है, डोंट वी, ये एग्जाम में सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछा आपको जा सकता है, क्योंकि यहाँ पर हैव जो है मेन वर्ब है, तो इसमें जो हेल्पिंग वर्ब छुपी है, जैसे मैं आप, आपको क्वेश्चन पूछूं कि आप क्या इस वाक्य को नेगेटिव स्टेटमेंट बना सकते हैं, तो क्या बनाएंगे आप, we do not have a book, we do not have a book. तो यहाँ पर देखो हेल्पिंग वर्ब क्या मिल गई, हैव वाले केस में डू मिल गई, तो हेल्पिंग वर्ब को यहाँ पर डाला जाता है। चूंकि पॉजिटिव स्टेटमेंट है तो ये क्या हो गया, नेगेटिव, तो डोंट वी. और इसी प्रकार अगला जो है, you have taken food haven't you, क्या तुमने नहीं लिया है। तो यहाँ पर हैव, हैवेंट, हैव और थर्ड फॉर्म है, इसलिए यहाँ पर हेल्पिंग वर्ब भी है, तो इसलिए हैवेंट you आ गया। तो ये पॉइंट क्लियर हो गया होगा आपको। कुछ इंपेरेटिव स्टेटमेंट्स होते हैं। Imperative statements are those statements which starts from verb, जो कि वर्ब से, क्रिया से शुरू होते हैं, वे शब्द, वो, वो जो वाक्यांश है उन्हें इंपेरेटिव स्टेटमेंट कहते हैं। तो देखिए यहाँ पर क्या हो रहा है, यहाँ पर जो है नेगेटिव इंपेरेटिव है, क्यों, डोंट का प्रयोग हो रहा है, तो डोंट क्लोज द रूम. तो यहाँ पर चूंकि नेगेटिव है तो देखिए हमेशा इंपेरेटिव स्टेटमेंट में विल या शैल का प्रयोग होगा, हमेशा याद रखना। तो देखिए, और जो है लेट का प्रयोग यदि है ना, तो देखिए आपको आगे क्लियर कर देते हैं। डोंट का मतलब ये नेगेटिव है, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, will you don't close the room, दरवाजा मत खोलो, डोंट क्लोज द रूम, दरवाजा मत बंद करो। तो क्या होगा, क्या तुम करोगे, दरवाजा बंद करोगे, मतलब एक तरह से ऑर्डर दिया जा रहा है। तो वो क्या बोलेगा, नहीं नहीं अब नहीं करूंगा मैं, अब आगे से ध्यान रखूंगा। तो इस तरह से स्टेटमेंट है। वैसे ही क्लोज द रूम, तो यहाँ पर पॉजिटिव में है, तो देखो पॉजिटिव यदि इंपेरेटिव होता है ना, तो इसमें क्या, इसमें एक्सेप्शन याद रखना, क्या तुम क्लोज द रूम, बंद करो दरवाजा, क्या तुम नहीं करोगे या क्या तुम करोगे, तो दोनों ही जो है ना इसमें करेक्ट हैं, राइट। लेकिन नेगेटिव वाले में हमेशा क्या होगा, पॉजिटिव ही आएगा इंपेरेटिव स्टेटमेंट्स में। तो ये बात एक आपको याद रखनी। लेट यहाँ पर भी क्या है, हेल्पिंग वर्ब मतलब इंपेरेटिव है, तो will they, will they आएगा। क्यों? क्योंकि जो है यहाँ पर ये विल या वॉन्ट दे, उन्हें यहाँ पर रुकने दो, क्या तुम रुकने दोगे, इस तरह से है ना। और लेकिन ये यहाँ पर जो है थर्ड पर्सन है, सेकंड पर्सन है, तब तो विल का प्रयोग होगा। यदि फर्स्ट पर्सन है ना तो हमेशा शैल का प्रयोग होगा। जैसे लेट के बाद में किसका प्रयोग हो रहा है, अस, और अस क्या होता है, वी और आई का फॉर्म है ये, है ना, वी का फॉर्म है, तो यहाँ पर शैल का प्रयोग होगा। तो यदि लेट अस है या let me है तो, तो हमेशा कौन सी हेल्पिंग वर्ब का प्रयोग होगा, शैल का, पॉजिटिव में। और यदि, यदि जो है थर्ड पर्सन है, सेकंड पर्सन है, तो फिर हमेशा विल का प्रयोग होगा। तो ये इंपेरेटिव स्टेटमेंट हो गए। अब क्वेश्चन टैग में कुछ स्पेशल केसेस और कर लेते हैं। तो एक बात याद रखना, कभी भी हार्डली, सेल्डम, यदा कदा, बेयरली, मुश्किल से, स्कार्सली, है ना, फ्यू, लिटिल, ये नेगेटिव स्टेटमेंट है। यदि यहाँ पर नॉट नहीं भी दिया हुआ तो भी क्वेश्चन टैग क्या होगा, ये नेगेटिव स्टेटमेंट बना रहे हैं, इसलिए स्टेटमेंट में हमेशा पॉजिटिव वाला क्वेश्चन टैग बनेगा। ये बात एक आपको याद रखनी है। और एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है, everybody, everyone, somebody, someone, nobody, no one, anybody, none, neither, either. ये एवरीबडी के केस में हमको क्या लगता है कि ये तो सिंगुलर वर्ब आती है, इसके साथ हमेशा आती है, लेकिन कॉमा लगने के बाद में जो क्वेश्चन टैग बनता है ना, इनके लिए हमेशा जो, जो Pronoun यूज में आता है वो दे आता है, कभी भी ही या हिज नहीं आता। जैसे हम लोग पिछले लेक्चर्स में देख रहे थे, है ना, everyone should respect his parents, their नहीं आएगा। तो यहाँ पर जो है क्वेश्चन टैग बनता है तो हमेशा डे का प्रयोग होता है। तो ये एक जो है ना पॉइंट हमेशा आपको याद रखना है, राइट। तो देखिए, देखिए everything is settled, everything, everything का मतलब यहाँ पर नॉन लिविंग है तो इट का प्रयोग होगा, क्योंकि पॉजिटिव है तो इजंट it, ये बात याद रखेंगे। एवरीथिंग में हमेशा इट का प्रयोग होगा। नथिंग is settled, तो चूँकि नॉट आ गया इसलिए क्या होगा, is it, nothing में नॉट छुपा हुआ इसलिए नेगेटिव स्टेटमेंट है, इसलिए पॉजिटिव यूज करा है। इजंट का प्रयोग हमने नहीं करा यहाँ, राइट, ये इजंट का प्रयोग हमने नहीं करा, is it का प्रयोग किया। नन का मतलब ऑलरेडी नेगेटिव हो गया तो पॉजिटिव आ गया यहाँ पे। नन ऑफ your friends और नन, आइदर, एवरीबडी, एवरीवन, यहाँ पर हमेशा इनके साथ सब्जेक्ट के लिए हमेशा दे का प्रयोग होता है, इसीलिए मैंने आपको पहले दिखा दिया था ये, है ना। फ्यू ऑलरेडी नेगेटिव है, नेगेटिव है तो यहाँ पॉजिटिव आ जाएगा। फ्यू स्टूडेंट्स और यहाँ पर इनके लिए हमेशा दे का प्रयोग होगा, राइट। एवरीबडी और यहाँ पर ये पॉजिटिव स्टेटमेंट है तो यहाँ पर दे आएगा, और हेल्पिंग वर्ब क्या है, कैन, तो कांट और एवरीबडी के केस में हमेशा दे का प्रयोग होता है, है ना। अब देखिए नो वन अगेन they का प्रयोग होगा, नेगेटिव स्टेटमेंट है तो पॉजिटिव और वर्ब क्या है, कैन, तो can they, ये इसका क्वेश्चन टैग बनेगा। इसी तरह से वन ऑफ, मोस्ट ऑफ या ऑल ऑफ यू या one of, most of, all of us, तो इन सब में देखिए हमेशा क्या आएगा, तो यहाँ पर चूँकि ये सेकंड पर्सन या थर्ड पर्सन में हमेशा विल का प्रयोग होता है और चूँकि पॉजिटिव है तो यहाँ पर वॉन्ट you, यहाँ पर देखिए अस का प्रयोग है और चूँकि ये आई वी तो ये फर्स्ट पर्सन के केस में हमेशा शैल का, तो शैंट we, और one of the most of them इस तरह से है तो वॉन्ट दे, यदि दे है तो, तो थर्ड पर्सन या सेकंड पर्सन के साथ हमेशा किसका प्रयोग होता है, विल का, और फर्स्ट पर्सन के साथ में मतलब आई और वी के साथ में हमेशा शैल का प्रयोग होता है। तो ये पॉइंट्स एकदम आपको क्लियर हो गए होंगे। तो आज हमारा क्वेश्चन टैग वाला सेक्शन भी एकदम आपको एकदम क्लियर हो गया होगा, राइट। अब हम लोग कुछ आगे चलते हैं।
देखिए इस लेक्चर के बाद ये मेरा Pronoun का जो है एसपी बख्शी से रिलेटेड लेक्चर है। एक लेक्चर और मैं इससे, इसके अतिरिक्त जो कुछ सेक्शन रह गया होगा Pronoun में वो पैरामाउंट बुक से करने के बाद में आपको थाउजेंड्स ऑफ प्रिपरेशन, देखिए प्रैक्टिस करना सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो हम, मैं आपको एक एक क्वेश्चन की प्रैक्टिस करवा दूंगा। आप केवल मेरे लेक्चर सुन भी लेंगे तो भी आपके एग्जाम में सारे english के एरर्स वाले सेक्शन एकदम कवर हो जाएंगे, है ना। साथ ही साथ मैंने वोकैबुलरी की प्लेलिस्ट भी बनाई हुई है, तो आप मेरे प्लेलिस्ट पे जाके वोकैबुलरी भी देख सकते हैं और आपके जितने भी नेवी, एयरफोर्स, है ना, आर्मी क्लर्क या C D S, N D A, C G L, C H S L, इसके जो भी स्टूडेंट्स हैं उन्हें आप इसका लिंक भेज सकते हैं और उन्हें कंप्लीट english का है ना फ्री ऑफ कॉस्ट एकदम यहाँ पे प्रिपरेशन हो जाएगा, which, which is hundred percent check and mate program, क्योंकि आपका हंड्रेड परसेंट में सेक्शन है ना जो महानतम बुक है उनको कवर करवा रहा हूँ यहाँ पे। तो देखिए जो है हम लोग इलेवेंथ रूल देखने वाले हैं। बोथ जब भी आता है ना तो याद रखना बोथ के साथ में हमेशा एंड का प्रयोग होता है, एज वेल एज का प्रयोग नहीं होता और कभी भी बोथ के साथ नेगेटिव नहीं आता। Both Ram and Shyam are not friends, ये बिल्कुल नॉट जो है वो गलत है। यहाँ पर क्या आएगा, neither Ram and Shyam are friends, इस तरह से यूज करेंगे। Neither Ram and Shyam is friends आएगा, याद रखना नाइदर के साथ हमेशा पीछे वाले के हिसाब से सिंगुलर हो जाएगा। तो देखिए both you as well as, तो ये एज वेल एज नहीं आता, बोथ के साथ हमेशा क्या आता है, एंड। तो देखो यहाँ पर ये इन्होंने क्लियर कर दिया है। दूसरा पॉइंट क्या है, both of them are not, ये नॉट नहीं आएगा, यहाँ पर क्या आएगा, नाइदर ऑफ देम, और यहाँ पर सिंगुलर, नाइदर आइदर के साथ हमेशा सिंगुलर आता है, लेकिन कुछ कॉमा लग के यदि, यदि क्वेश्चन टैग है तो यहाँ पर इसके साथ में दे प्लूरल वाला फॉर्म यूज होता है। ये दोनों आप है ना अंतर जो है ना अच्छे से याद रख लो इसको। अब देखिए अगला पॉइंट आ रहा है, ट्वेल्थ जो रूल है वो क्या है कि जो है ना कभी भी जो है दो में से किसी एक का चुनाव करना या किसी व्यक्तियों में चुनाव करना चॉइस वाला केस है, तो कभी भी जैसे टू सिस्टर्स के केस में हु का प्रयोग नहीं होगा, किसका प्रयोग होगा, विच का प्रयोग होगा। तो देखिए यहाँ पर ये एक एरर क्या है, ये इस तरह का प्रश्न भी एग्जाम में बहुत आता है। ऑफ the two sister, दोनों में से कौन सा चॉइस करे, which is more intelligent, तो यहाँ पर हु की जगह क्या आएगा, विच का प्रयोग होगा। सेकंड क्वेश्चन में who is your father in the crown, इतनी सारी भीड़ में से चुनाव करना आपके पिता कौन से, तो विच आएगा यहाँ पे, हु नहीं आएगा। Which is your father in the crowd, भीड़ में है ना। Who is better of the two dancer, दो डांसरों से चुनाव करना तो which is better, तो यहाँ पर देखो हु ना आके क्या आएगा, विच का प्रयोग होगा। तो जब भी चुनाव करना है तो विच का प्रयोग होगा। अगला पॉइंट आ रहा है जो है थर्टीन जो रूल है वो क्या है, possessive case, we don't use noun after possessive case. तो आपने देखा होगा this is This book is mine, तो माइन जो है पजेसिव Pronoun है, जबकि यहाँ पर ये noun है तो इसके आगे जो माई लग रहा है पजेसिव एडजेक्टिव है। तो noun से पहले विशेषण का प्रयोग किया जा सकता है, लेकिन कभी भी noun से पहले Pronoun का प्रयोग नहीं होता। याद रखना, noun से पहले कभी भी Pronoun का प्रयोग नहीं होता। तो इसीलिए तो चूंकि ये मैंने आपको ये वाला अंतर जो है ना लास्ट लेक्चर में कवर करवाया, पजेसिव एडजेक्टिव और पजेसिव Pronoun में क्या अंतर है, तो यहाँ पर ये करेक्ट है this book is mine, या ऐसे भी लिख सकते हैं दिस इज माई बुक, तो दोनों करेक्ट हैं। लेकिन ऐसा नहीं होगा this book is mine book, तो माइन के बाद में बुक नहीं आ सकता, है ना। पजेसिव केस के बाद में कभी भी noun का प्रयोग नहीं होता। वैसे ही this is, this shirt is yours या फिर दिस इज योर शर्ट, ये दोनों ही एक ही बात है। और our is a populous country, तो कभी भी आर नहीं आएगा, ये तो क्या है, एडजेक्टिव है। और कभी भी कोई भी स्टेटमेंट, मैंने लास्ट लेक्चर में बताया था, कोई भी स्टेटमेंट या तो सब्जेक्ट से स्टार्ट हो सकता है, है ना, और वो सब्जेक्ट क्या हो सकता है, या तो noun या फिर Pronoun हो सकता है। कभी भी केवल और केवल एडजेक्टिव से सब्जेक्ट नहीं बन सकता, तो इसीलिए आर नहीं आएगा, यहाँ पर क्या आएगा, आर्स, क्योंकि ओ you are जो है वो पजेसिव एडजेक्टिव है, जबकि ओ यू आर एस ये पजेसिव Pronoun है। तो यहाँ पे possessive pronoun as a subject काम ले सकते हैं, एडजेक्टिव नहीं ले सकते, इसलिए आर्स, आर जो है वो आर्स में तब्दील होगा। तो हमारी जो है वो बहुत ही ज़्यादा ज़्यादा जनसंख्या वाला देश है। तो यहाँ पर आपको एक बार और मैंने एकदम पिक्चर क्लियर कर दी है ना। अब देखिए यहाँ पर देखिए, यदि सब्जेक्टिव केस होगा, सब्जेक्टिव केस होगा तो हमेशा हु का प्रयोग होता है, ऑब्जेक्ट वाले केस होता है तो हमेशा रिलेटिव Pronoun हुम का प्रयोग होगा, और पजेसिव केस होगा तो हमेशा हुज का प्रयोग होता है। तो हु, हुम और हुज में अंतर क्लियर हो गया होगा आपको। तो देखिए, he was talking of the woman, तो देखो he was talking of the woman, तो यहाँ पर ये सब्जेक्ट है और ये ऑब्जेक्ट है। तो ये जो ऑब्जेक्ट है, ऑब्जेक्टिव केस में ऑब्जेक्टिव वाला केस आएगा, तो हु ना आके क्या आएगा, हुम आएगा, हु नहीं आएगा, है ना। लेकिन यहाँ पर she is kind of lady, तो ये इसी के बारे में बात कर रहे हैं, तो ये सब्जेक्टिव केस है, तो सब्जेक्टिव केस में हमेशा क्या आएगा, यहाँ पे हु का प्रयोग होगा। तो देखिए एक बार फिर से देख लीजिए, he was talking of the women, किसी और वुमेन की बात हो रही है, इसका मतलब ये ऑब्जेक्ट है और ऑब्जेक्ट में कभी हु नहीं आता है, तो सब्जेक्टिव केस है, तो क्या आएगा, हुम आएगा। और वैसे ही यहाँ पर जो है सब्जेक्टिव केस है, यहाँ पर जो शी के रेस्पेक्ट में आ रहा है सब्जेक्टिव केस है, तो सब्जेक्टिव केस के साथ हु और पॉजेसिव केस के साथ हमेशा हुज का प्रयोग होता है। तो ये बात आपको एकदम समझ में आ गई होगी। अब हम लोग नेक्स्ट कुछ स्टेटमेंट लास्ट कुछ हल्के से सेक्शन रह गए हैं उनको और देख लेते हैं। देखिए कभी भी बट का प्रयोग जो है ना, यदि रिलेटिव Pronoun के रूप में हो रहा है तो उसका मतलब क्या होता है, ये स्टेटमेंट आपको है ना मीनिंगफुल बना देगा, क्योंकि आपको कई बार क्या होता है पैसेजेस में इस तरह के स्टेटमेंट आ जाता है तो हमको समझ में नहीं आता कि तात्पर्य क्या है इस स्टेटमेंट का। तो देखिए यहाँ पर आपको एकदम मीनिंग क्लियर हो जाएगा।
There was none but wept, वहाँ पर कोई भी नहीं था जो कि नहीं रो रहा हो। तो देखो ऐसा कहीं पर समझ में नहीं आ रहा, लेकिन देखो बट जहाँ पे लगा इसका मतलब क्या है, who did not weep, तो वहाँ पर ऐसा कोई भी नहीं था जो नहीं रो रहा था। इस स्टेटमेंट का मतलब ये है there was none but weep wept, इसका मतलब कोई भी ऐसा नहीं था जो रो नहीं रहा था, तो सभी रो रहे थे, राइट, है ना। इसके बाद में there is no country but is corrupt, तो पूरे दुनिया में ऐसा कोई देश नहीं है जो करप्ट नहीं है, इसका मतलब सभी कंट्री जो है ना करप्ट है, इसका मतलब which is not corrupt. तो बट is corrupt का मतलब क्या, बट is corrupt का मतलब लेकिन करप्ट है, ऐसा नहीं। यहाँ पर मतलब क्या है, पूरे संसार में ऐसा कोई देश नहीं है जो करप्ट ना हो। यहाँ तक कि न्यूजीलैंड जो कि फर्स्ट रैंकिंग पर रहता है, सबसे लीस्ट करप्ट है, और जो है मलेशिया, not Malaysia, Singapore, वो भी लीस्ट करप्ट में आता है, लेकिन सभी देश में कुछ ना कुछ करप्शन तो होता ही है। यहाँ पर इसका मतलब ये है। अब देखिए अगला, देखिए अगला जो पॉइंट है, तो हमको ये बात समझ में आ गई। अब एक और स्टेटमेंट है, देखो ये सब थोड़े से एडवांस स्ट्रक्चर चल रहे हैं, लेकिन आपकी 100% फुल प्रूफ तैयारी हो जाएगी। तो देखिए I shall give you a book and the same is very useful. तो देखिए जब भी देखो यहाँ पर ये बोला है कि सेम जो है ना कभी भी Pronoun की तरह काम नहीं करता है, तो एडजेक्टिव की तरह काम करता है। तो देखिए यहाँ पर क्या आएगा, I shall give you the book and the same, the same ऐसा लग रहा है कि बुक के बारे में बात हो रही है, लेकिन कभी भी ये सब्जेक्ट की तरह से काम नहीं कर सकता क्योंकि ये Pronoun नहीं है। तो यहाँ पर क्या होता है, the same की जगह इट का प्रयोग करना ज़्यादा करेक्ट है। तो क्या होगा, क्या कहेंगे हम इसको सही करके, I shall give you a book and it is very useful. तो the same की जगह क्या आएगा, इट का प्रयोग। वैसे ही देखिए ही बॉट, क्योंकि the same जो है वो सब्जेक्ट की तरह काम नहीं कर सकता क्योंकि ये Pronoun नहीं है, तो he bought a house and is living in the same की जगह क्या आएगा, is living in it. The same की जगह क्या आएगा, इट का प्रयोग होगा, है ना। तो लास्ट सेक्शन जो है, इसके बाद हम लोग अगले सेक्शन में पूरी एक्सरसाइज देखेंगे और उससे पहले पैरामाउंट की बुक देखेंगे। तो लास्ट सेक्शन और देख लीजिए। What is used without an antecedent and it refers to things only. देखो कभी भी व्हाट का प्रयोग है ना लिविंग के लिए, जैसे ही, दे या राम, इसके लिए कभी भी रिलेटिव Pronoun के तौर पे नहीं होता, ये हमेशा थिंग्स, चीज़ों के लिए ही होता है। जैसे it is incredible what she said, यह अविश्वसनीय जो कि, जो कि मतलब जो कि उसने शब्द कहे हैं, शब्द का मतलब क्या हो गया, वो थिंग्स हो गई, तो थिंग्स के लिए व्हाट का प्रयोग होता है रिलेटिव Pronoun में, ठीक है। I don't believe in the crowds what she uttered, I don't believe in the words, मैं उन शब्दों को या उसके शब्दों को नहीं विश्वास कर सकता जो भी उसने कहे। तो यहाँ पर ये नॉन लिविंग है, थिंग्स हैं, इसलिए क्या आएगा, व्हाट का प्रयोग होगा, है ना। तो यहाँ पर, यहाँ पर है ना, तो देखिए एक बार मैं आपको वापस से रिक्लियर कर देता हूँ। I don't believe in the words, तो यहाँ पर चूंकि उन शब्दों में से चुनाव करने के लिए, तो यहाँ पर व्हाट का प्रयोग ना होकर क्या आएगा, विच या दैट का प्रयोग होगा, ठीक है। इसके बाद देखिए I don't believe in what you say, जो भी तुमने कहा है, थिंग्स जो भी तुमने चीजें कही हैं उस पर, तो यहाँ पर व्हाट सही है। यहाँ पर चूंकि वर्ड्स की बात हो रही है, जो कुछ तुमने यहाँ पर संख्या के केस में आ रहा है, इसलिए विच का प्रयोग हो रहा है, व्हाट का प्रयोग नहीं हो रहा। I know which you say नहीं आएगा, I know what you say, जो भी तुमने कहा है, ठीक है। तो for detailed study the relative pronouns, तो हम लोग एडजेक्टिव क्लॉज वगैरह वाला सेक्शन आगे करेंगे, ये टीचर्स वाले एग्जाम्स में ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो इस तरह से जो है ना एसपी बख्शी के मैं आपको सारे Pronoun से रिलेटेड रूल्स पढ़ा चुका हूँ, पैरामाउंट के रूल्स नेक्स्ट में करेंगे, और उसके बाद में देखिए बहुत लंबी चौड़ी एक्सरसाइजेज हैं, इन सभी को हम लोग बहुत इन डेप्थ एक्सरसाइज करने वाले हैं। तो स्टे ट्यून्ड, और आपके जो भी जो है ना english के सेक्शन है वो मैं आपको फुल प्रूफ तैयारी करवा दूंगा। तो wish you all the best, God bless.